यशायाह चौवन अध्याय सत्रह आयत में महान परमेश्वर यशायाह भविष्यवक्ता के द्वारा यहूदा के राजा हिजकिय्याह से कहता है कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए जाए, उनमें से कोई सफल नहीं होगा, और जितने लोग मुद्दई होकर तुझ पर नालिश करें, उन सबों से तू जीत जाएगा। यहोवा के दासों का यही भाग होगा और वे मेरे ही कारण धर्मी ठहरेंगे। यहोवा की यही वाणी है। दरअसल ये वचन महान परमेश्वर ने यशायाह भविष्यवक्ता के द्वारा इज़राइलियों के पास पहुंचाए थे, क्योंकि इज़राइल परमेश्वर की निज प्रजा थी और अभी भी परमेश्वर की निज प्रजा है। इसलिए इज़राइल एक छोटा देश होने के बाद भी परमेश्वर की करुणा से घिरा हुआ है। यशायाह चौवन अध्याय के कैपिटल अक्षरों में भी लिखा है, अर्थात बड़े-बड़े अक्षरों में भी लिखा है कि इज़राइल के प्रति परमेश्वर का प्रेम। अब ऐसा नहीं है कि महान परमेश्वर दूसरे देश के लोगों से प्रेम नहीं करता। महान परमेश्वर तो सभी देश के लोगों से प्रेम करता है, पर यहाँ बात इज़राइल की हो रही है और यह उस समय की बात है जब राजा हिजकिय्याह यहूदियों पर राज्य कर रहा था, यहूदा का राजा था, जिसके विषय में परमेश्वर ने कहा था कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए जाए उनमें से कोई सफल नहीं होगा। बाइबल के पुराने नियम में जब हम पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे लड़ाई झगड़े और युद्ध का वर्णन है, जिसमें परमेश्वर के इजरायली प्रजा भी शामिल है। इजरायलियों का आए दिन किसी न किसी राजाओं से युद्ध छिड़ा रहता था। जब परमेश्वर की इजरायली प्रजा अन्य राजाओं से युद्ध करते थे तो कई बार ऐसा भी होता था जब परमेश्वर की इजरायली प्रजा दूसरे राजाओं से युद्ध हार जाते थे। परंतु जब महान परमेश्वर अपनी प्रजा के संग होता था, इज़राइल के संग होता था, तो इज़राइल युद्ध जीत जाते थे। अतः पुराने नियम के अनुसार जो युद्ध हुआ करते थे वो शरीर के अनुसार होते थे, शरीर को घात करने के लिए होते थे। उस समय के लोग शरीर के अनुसार लड़ते थे, जैसे तीर से, तलवार से, धनुष बाण से और भी ऐसे कई अन्य हथियारों से जिससे शरीर को घात किया जाता था और खुद को बचाया जाता था। युद्ध में कई बार ऐसा भी होता था जब इज़राइल के शत्रु राजा इज़राइलियों से अधिक सामर्थी होते थे, अर्थात इज़राइल के शत्रु राजाओं के पास अधिक सैनिक हुआ करते थे, उनके पास अधिक हथियार हुआ करते थे।
इसलिए इज़राइल कभी-कभी युद्ध करने से घबराते थे, कभी-कभी डरते थे। हालांकि महान परमेश्वर तलवार और भाले के द्वारा ही जयवंत नहीं करता, परंतु महान परमेश्वर अपने पवित्र नाम के निमित्त अपनी इज़राइल प्रजा को जयवंत करता था। युद्ध में कई बार ऐसे भी हुए जब इज़राइल के शत्रु राजा इज़राइल को चारों तरफ से घेर लेते थे, तो उस समय जो इज़राइली राजा यहोवा परमेश्वर से प्रेम करते थे, अपने यहोवा परमेश्वर की शरण लेते थे, उस पर भरोसा रखते थे, तो महान परमेश्वर उन्हें अनेक संकटों से बचा लेता था। और न केवल उन्हें बचाता था, परंतु इज़राइल के शत्रु राजाओं को और उनके सैनिकों को भी दंड देता था। एक बार जब राजा हिजकिय्याह के दिनों में अस्सूर के राजा ने अपने सैनिकों समेत यहूदा के पूरे नगर को घेरे हुए था, तब राजा हिजकिय्याह ने अपने यहोवा परमेश्वर से विनती की, क्योंकि राजा हिजकिय्याह का भरोसा अपने यहोवा परमेश्वर पर था। तब यहोवा परमेश्वर यशायाह भविष्यद्वक्ता के द्वारा राजा हिजकिय्याह से कहता है कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए गए हैं उनमें से कोई सफल न होगा। राजा हिजकिय्याह की विनती को सुनकर यहोवा परमेश्वर ने अपना एक दूत इज़राइल को बचाने के लिए भेज दिया, राजा हिजकिय्याह और उनकी प्रजा को बचाने के लिए भेज दिया। तब परमेश्वर के उस दूत ने रात के समय में अस्सूर राजा के एक लाख पचासी हजार सैनिकों को मार डाला, जो यहूदिया के पूरे नगर को घेरे हुए थे, जो यहूदियों के पूरे नगर को घेरे हुए थे। सुबह उठकर जब राजा हिजकिय्याह और उसके कर्मचारी नगर के बाहर जाकर देखे तो चारों तरफ अस्सूर के सैनिकों की लाशें बिछी हुई थी। इस प्रकार महान परमेश्वर अपने भय मानने वाले दास और अपनी प्रजा को अस्सूर राजा और उसके सैनिकों से बचा लिया। परंतु इज़राइल में कुछ ऐसे भी राजा थे जो यहोवा परमेश्वर का भय नहीं मानते थे, परमेश्वर से सच्चा प्रेम नहीं करते थे और अपने यहोवा परमेश्वर पर भरोसा नहीं रखते थे, परंतु अपनी समझ का सहारा लेते थे। इसलिए वे राजा युद्ध में हार जाते थे और न केवल युद्ध में हारते थे, परंतु बहुत सारे इजरायली सैनिक भी मारे जाते थे और बहुत सारे इजरायलियों को बंदी बनाकर दूसरे देश में ले जाया जाता था और इजराइल की धन संपत्ति भी लूट ली जाती थी। जब राजा हिजकिय्याह के दिनों में अस्सूर के सैनिक यहूदा के पूरे नगर को घेरे हुए था, तब महान परमेश्वर नबी यशायाह भविष्यवक्ता के द्वारा राजा हिजकिय्याह और उनकी प्रजा से कहता है कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए गए हैं, उनमें से कोई सफल नहीं होगा। परमेश्वर के कहने का अर्थ ये था कि अस्सूर के सैनिक जो यहूदियों के पूरे नगर को घेरे हुए हैं, उनमें से कोई भी इस नगर में एक तीर भी मारने नहीं पाएगा। अर्थात जितने हथियार इज़राइल के हानि के लिए बने हैं, उनमें से कोई भी सफल नहीं होगा। परंतु जो इज़राइल के राजा यहोवा परमेश्वर का भय नहीं मानते थे, वे राजा युद्ध में मारे जाते थे, युद्ध में हार जाते थे। जैसे राजा साउल, राजा अहाब और भी ऐसे कितने राजा थे जो युद्ध में मारे गए। उन राजाओं के विषय में परमेश्वर ने यह नहीं कहा कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए गए हैं, उनमें से कोई भी सफल नहीं होगा। परंतु आज्ञा नहीं मानने वाले राजाओं को महान परमेश्वर शत्रु राजाओं के वश में कर देता था। जैसे राजा अहाब, राजा मनस्से और भी ऐसे कितने राजा थे जिनको परमेश्वर ने दंड दिया और उनको उनके शत्रु राजाओं के वश में कर दिया। परंतु आज कुछ मसीही भाई बहन इस वचन के सही अर्थ को समझ नहीं पाते और एक मसीही दूसरे मसीह भाई बहन से या एक विश्वासी दूसरे विश्वासियों को यह मैसेज करते हैं या उनसे कहते हैं कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए हैं, उनमें से कोई भी सफल नहीं होगा। अगर ये वचन मसीहियों के लिए है या विश्वासियों के लिए है तो फिर क्यों प्रभु यीशु मसीह के प्रेरितों को घात किया गया? जैसे कि प्रेरित यूहन्ना के भाई याकूब को राजा हेरोदेस ने तलवार से मार डाला। क्या परमेश्वर ने उस तलवार को याकूब के हानि के लिए बनाया था? जबकि याकूब प्रभु यीशु मसीह का प्रेरित था। परमेश्वर चाहता तो याकूब को बचा सकता था। जैसे कि हम प्रेरितों बारह अध्याय दो आयत में पढ़ते हैं। और क्यों स्तिफनुस को, जो प्रभु यीशु मसीह का चेला था, उसे लोगों ने पथराव करके मार डाला, जबकि स्तिफनुस ने मरते समय प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठे हुए देखा। यदि प्रभु यीशु मसीह चाहता तो स्तिफनुस को बचा सकता था, परंतु उसने ऐसा नहीं किया। जैसा कि हम प्रेरितों सात अध्याय और उसका पचपन से अंठावन आयत में पढ़ते हैं। क्या परमेश्वर ने उन पत्थरों को स्तिफनुस को मारने के लिए बनाया था, स्तिफनुस के हानि के लिए बनाया था? बिल्कुल भी नहीं। तभी से लोगों ने स्तिफनुस पर पथराव करके उसे मार डाला। बाइबल के पुराने नियम में राजा दाऊद ने गोलियत जैसे दानव को अपने गोफन में एक छोटे से पत्थर के द्वारा उसे मारकर घायल कर दिया। परंतु नए नियम में जब हम पढ़ते हैं तो लोगों ने स्तिफनुस को पत्थरों से मार डाला।
और क्यों यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के सिर को राजा हेरोदेस ने तलवार से कटवा दिया? क्या वो तलवार यूहन्ना की हानि के लिए बने थे? बिल्कुल भी नहीं। फिर भी यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के सिर को राजा हेरोदेस ने तलवार से कटवा दिया। इसलिए आज हमें यह समझना बहुत ज़रूरी है कि बाइबल का पुराना नियम क्या कहता है और नया नियम क्या कहता है। आज कई मसीह भाई बहन ये कहते हैं कि जितने हथियार तेरी हानि के लिए बनाए जाए, उनमें से कोई सफल नहीं होगा। तो ये वचन महान परमेश्वर ने यहूदा के राजा हिजकिय्याह और उनकी प्रजा से कहे थे, क्योंकि उस समय के युद्ध शरीर के अनुसार हुआ करते थे। उस समय के लोग लड़ने के लिए तलवार का इस्तेमाल करते थे, भाले का इस्तेमाल करते थे और भी कई अन्य प्रकार के हथियारों का इस्तेमाल करते थे। परंतु आज हम मसीही लोग संसार के राज्य में नहीं हैं और न ही हमारा जीवन शरीर के अनुसार है, परंतु अब हम प्रभु यीशु मसीह के स्वर्गीय राज्य में हैं और हम मसीहों का जीवन आत्मिक है। बेशक हम इस शरीर में हैं तो भी हमारा जीवन आत्मिक है। इसलिए बाइबल कहती है कि जितने परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं। इसलिए हम मसीह लोग जो आत्मिक हैं, हमारी लड़ाई लहू और मांस से नहीं है, अर्थात किसी भी मनुष्य से नहीं है, परंतु अंधकार के हाकिम से और दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। इसलिए कौन सा वचन कहाँ पर लिखा गया है और किसके लिए लिखा गया है, इसे समझना हमें बहुत ज़रूरी है। अगर हम परमेश्वर के वचन को सही रूप से नहीं समझ पाएंगे तो शायद हम इसका गलत अर्थ निकाल सकते हैं। प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा था कि यदि तुम्हें एक नगर में सताए तो दूसरे को भाग जाना। प्रभु यीशु मसीह का कहना था कि यदि कोई मेरे नाम से तुम्हारा विरोध करे या सताए तो तुम उनका विरोध मत करना और न ही उनसे लड़ना, परंतु दूसरे नगर को भाग जाना, जैसे कि हम मत्ती दस अध्याय तेईस आयत में पढ़ते हैं। तो प्रभु यीशु मसीह यहाँ पर भागने के लिए क्यों कहता है? वह हमें लड़ने के लिए या बदला लेने के लिए क्यों नहीं कहता? क्योंकि हम मसीहों का जीवन आत्मिक है। ऐसा नहीं है कि महान परमेश्वर हमें मुसीबतों से नहीं बचाता, वो तो हमें हर बड़ी बड़ी मुसीबतों से बचाने की शक्ति रखता है, हमें हर एक संकटों से छुड़ाने की शक्ति रखता है। महान परमेश्वर हमारे लिए हर एक असंभव को संभव कर देता है। जैसे कि प्रभु यीशु मसीह ने पतरस को बंदीगृह से छुड़ाया और पौलुस को भी बड़े बड़े जोखिमों से बचाया था।
परंतु यदि हम ये कहें कि हम यीशु मसीह को अपना प्रभु अंगीकार कर लेंगे तो हम बहुत सुखी रहेंगे और किसी प्रकार का कोई कष्ट और संकट हमारे जीवन में नहीं आएगा, तो हम बड़ी भूल में पड़े हैं। बाइबल में इतिहास गवाह है, जब जब परमेश्वर की सच्चाई का प्रचार किया गया है तब तब उन लोगों को मारा गया है, पीटा गया है, उन्हें सताया गया है। जब हम प्रकाशित वाक्य छः अध्याय और उसका नौ, दस और ग्यारह आयत में पढ़ते हैं, जब पांचवी मुहर खोली जाती है तो वेदी के नीचे बहुत सारे लोगों के प्राण थे, जो परमेश्वर के वचन के कारण और यीशु मसीह के गवाही के कारण उनका वध किया गया था। और वे यीशु से कह रहे थे कि हे प्रभु, हे सत्य, तू हमारा न्याय कब तक न करेगा और पृथ्वी में रहने वाले लोगों से हमारे लहू का बदला कब तक न लेगा। तब प्रभु यीशु मसीह उनसे कहता है, थोड़ी देर और विश्राम करो, जब तक कि तुम्हारे संगी दास और भाई जो तुम्हारे समान वध होने वाले हैं उनकी गिनती पूरी न हो ले। अतः प्रभु यीशु मसीह के गिनती के अनुसार, प्रभु यीशु मसीह के वचन के अनुसार अभी बहुत सारे मसीहों का वध होना बाकी है, उनका लहू बहाया जाना बाकी है। बाइबल की भविष्यवाणी के अनुसार अभी बहुत सारे मसीहों को दुख उठाना बाकी है। पौलुस भी मसीहों से कहता है कि मसीह यीशु के अच्छे योद्धा के समान मेरे साथ दुख उठा। हाँ, ये बात भी सच है कि हर संकटों में, हर मुसीबतों में प्रभु यीशु मसीह हमें शांति देता है, हमारे मन को तसल्ली देता है। कई बार हमारे विरोधी हमें बार बार गिराने की कोशिश करते हैं या करेंगे, चाहे वो सांसारिक दृष्टिकोण से हो या आत्मिक दृष्टिकोण से हो, परंतु महान परमेश्वर हमें किसी न किसी तरह संभाल लेता है। दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय आठ और नौ आयत में पौलुस कुरिन्थुस की कलीसिया को लिखते हुए कहता है, हम चारों ओर से क्लेश तो भोगते हैं पर संकट में नहीं पड़ते, निरुपाय तो होते हैं पर निराश नहीं होते, सताए तो जाते हैं पर त्यागे नहीं जाते, गिराए तो जाते हैं पर नाश नहीं होते। बाइबल के पुराने नियम में इज़राइल के राजा अपने राज्य को और अपनी प्रजा को शत्रुओं से बचाने के लिए अपने शत्रुओं का नाश कर देते थे, उनका वध कर देते थे, उनका लहू बहा देते थे। परंतु बाइबल के नए नियम में प्रभु यीशु मसीह के प्रेरितों ने, उनके चेलों ने स्वर्ग राज्य के लिए अपना लहू बहाया है और प्रभु यीशु मसीह के कई प्रेरितों का, उनके चेलों का वध किया गया है। जैसे प्रेरित पौलुस रोमियो आठ अध्याय छत्तीस आयत में भी कहता है, तेरे लिए हम दिन भर घात किए जाते हैं, हम वध होने वाली भेड़ों के समान गिने गए हैं। इसलिए पुराने नियम के युद्ध और नए नियम के युद्ध में जमीन और आसमान का फर्क है। पुराने नियम में मनुष्यों की लड़ाई मनुष्यों से होते थे, परंतु बाइबल के नए नियम में मसीहों की लड़ाई अंधकार के हाकिम और दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है, और इन्हीं से प्रत्येक मसीहों की लड़ाई है। पुराने नियम में परमेश्वर की इजरायली प्रजा अपने राज्य को बचाने के लिए अपने शत्रुओं का लहू बहाते थे, परंतु बाइबल के नए नियम में मसीही लोग स्वर्ग राज्य के लिए अपना लहू बहाते हैं। प्रभु यीशु मसीह के प्रेरितों ने, उनके चेलों ने स्वर्ग राज्य के लिए और संसार में भटके हुए लोगों को बचाने के लिए भी अपना लहू बहाया था। पौलुस फिलिप में रहने वाले कलीसिया को लिखते हुए कहता है, जैसे कि फिलिप्पियों दो अध्याय सत्रह आयत में पढ़ते हैं, यदि मुझे तुम्हारे विश्वास के बलिदान और सेवा के साथ अपना लहू भी बहाना पड़े तो अभी मैं आनंदित हूँ और तुम सबके साथ आनंद करता हूँ। पौलुस के कहने का अर्थ था कि यदि मुझे स्वर्ग राज्य के लिए या कलीसिया के लिए या कलीसिया की उन्नति के लिए अपना लहू भी बहाना पड़े तो मैं आनंद से अपना लहू बहा दूंगा। परमेश्वर का वचन कितना अद्भुत है। जब हम परमेश्वर के वचनों को सही रूप से समझते हैं तो हमें इन वचनों का सही अर्थ पता चलता है। पुराने नियम में इजरायलियों के राजाओं ने दूसरे राजाओं का और अपने शत्रुओं का वध किया था, उनका लहू बहाया था। परंतु नए नियम के शास्त्र में राजाओं के राजा प्रभु यीशु मसीह ने खुद ही दुनिया के तमाम लोगों के लिए वध हुआ और क्रूस पर अपना बेशकीमती लहू सभी लोगों के लिए बहाया। इसलिए बाइबल के नए नियम में प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को हथियार उठाने के लिए या हथियार चलाने के लिए मना किया है। जब प्रभु यीशु मसीह को सैनिकों ने पकड़ लिए, तब प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित पतरस ने अपनी तलवार से एक सैनिक का दाहिना कान उड़ा दिया। तब प्रभु यीशु मसीह पतरस से कहता है, हे पतरस, अपनी तलवार अपने म्यान में रख, क्योंकि जो तलवार से घात करेंगे वे तलवार से ही नष्ट किए जाएंगे। प्रभु यीशु मसीह के कहने का ये अर्थ था कि तुम्हें किसी भी मनुष्य को मारना नहीं है, उन्हें चोट नहीं पहुंचाना है। और यदि तुम्हें कोई मेरे नाम के लिए सताए या मारे या पीटे तो तुम उससे बदला न लेना और न ही उनका विरोध करना, क्योंकि स्वर्ग राज्य में रहने वाले लोगों की लड़ाई लहू और मांस से नहीं है, अर्थात किसी भी मनुष्य से नहीं है। उत्पत्ति की किताब में परमेश्वर कहता है, मैं मनुष्य से सदा वाद विवाद करता न रहूँगा। इसलिए कलीसिया किसी भी मनुष्य से लड़ाई नहीं करती, क्योंकि कलीसिया में परमेश्वर की उपस्थिति रहती है।
अब ऐसा नहीं है कि मसीही लोग ताकतवर या सूरवीर नहीं होते। आज भी मसीह में बहुत सारे ऐसे भाई बहन हैं जो शरीर से बहुत ही ताकतवर हैं, सूरवीर हैं, जो एक पल में अपने शत्रुओं को धूल चटा सकते हैं, उन्हें मिनटों में हरा सकते हैं। परंतु हमारे प्रभु यीशु मसीह ने अपने संतानों को लड़ाई झगड़ा करने के लिए या किसी को मारने पीटने के लिए मना किया है और किसी से बदला लेने के लिए भी मना किया है। इसलिए जो प्रभु यीशु मसीह के प्रिय संतान होते हैं, जो सच्चे संतान होते हैं, वे किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते और न ही किसी से बदला लेते हैं। यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा था, मत्ती चौबीस अध्याय नौ आयत में, तब वे क्लेश देने के लिए तुम्हें पकड़वाएँगे और तुम्हें मार डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर करेंगे। बाइबल तो कह रही है कि यीशु मसीह के नाम के कारण मसीहों पर सताव किया जाएगा, मसीहों पर सताव होगा, क्योंकि मसीहों की बातें, मसीहों का स्वभाव, मसीहियों का चाल चलन संसार के खिलाफ होता है। इसलिए जो संसार में रहने वाले अंधकार के हाकिम हैं, वे स्वर्गीय जीवन जीने वालों से दूरियाँ बनाकर रखते हैं। बेशक मसीही लोग इस संसार में हैं, परंतु वे इस संसार के नहीं हैं, क्योंकि यीशु ने मसीहों को संसार में से चुन लिया है, उन्हें संसार से अलग कर लिया है। इसलिए आज संसार के लोगों को स्वर्गीय बातें समझ में नहीं आती और जो स्वर्गीय जीवन जीते हैं उनसे वे दूरियाँ बनाकर रखते हैं। <clears throat> और कुछ लोग प्रभु यीशु मसीह का बात करने से मना करते हैं, क्योंकि संसार के लोग संसार की ही बातें किया करते हैं, परंतु जिन्होंने स्वर्ग राज्य में जन्म लिया है वे स्वर्ग ही की बात किया करते हैं। यदि हमारे भी मन के मंदिर में प्रभु यीशु मसीह का नाम बसा है तो हमारे भी मुंह से हर जगह केवल यीशु मसीह का ही बात निकलेगा, यीशु का ही नाम निकलेगा, क्योंकि यीशु ने कहा है जो मन में भरा है वही मुंह पर आता है। बेशक कुछ लोग हमारे मुंह से यीशु का नाम सुनते ही हमारा विरोध करना शुरू कर देते हैं। इसलिए मसीहों को इस संसार में सताव का सामना करना पड़ सकता है। यीशु ने कहा है लूका इक्कीस अध्याय बारह आयत में, मेरे नाम के कारण लोग तुम्हें पकड़ेंगे और सताएंगे और पंचायतों में सौंपेंगे और बंदीगृह में डलवाएंगे और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे। तो ये हम मसीहों के साथ होने वाली तमाम घटनाओं को प्रभु यीशु मसीह ने पहले से ही बता दिया है।
तो क्या हम मसीही लोग अपने सताने वालों को सताएँ या उनसे बदला लें या उनके लिए परमेश्वर से बद्दुआ मांगें? तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बाइबल का नया नियम हमें सिखाता है कि हम किसी से बदला न लें या किसी के लिए बद्दुआ न मांगें। आज नए नियम के अनुसार हम मसीही लोग प्रभु यीशु मसीह के नई वाचा में शामिल है। अतः जब मसीही लोग संसार की भीड़ से निकलकर यीशु के संग चलने लगते हैं तो संसार के राज्य में रहने वाले अंधकार के हाकिम और उस हाकिम से जुड़े हुए तमाम समूह के लोग मसीहों से बैर करने लगते हैं। अतः बाइबल में पहले से प्रभु यीशु मसीह ने बता दिया था कि सच्चे मसीहों को सताया जाएगा, उन्हें बेवजह परेशान किया जाएगा, उन्हें पीटा जाएगा और हो सके तो कुछ को मार भी डाला जाएगा। परंतु यीशु ने कहा है, जो शरीर को घात करते हैं पर आत्मा को घात नहीं कर सकते, उनसे मत डरना, पर उसी से डरो जो शरीर और आत्मा को दोनों को नरक में नष्ट कर सकता है। इसलिए मसीहों को किसी भी मनुष्य से डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मनुष्य केवल शरीर को घात कर सकता है पर आत्मा को कुछ भी नहीं कर सकता। परंतु महान परमेश्वर जो हमारे शरीर को भी घात कर सकता है और हमारे आत्मा को भी नरक में नष्ट कर सकता है, अर्थात उन्हें दंड दे सकता है, इसलिए हम अपने महान परमेश्वर से डरें जिसके हाथों में हमारा शरीर और हमारा प्राण दोनों हैं। पौलुस को भी जब प्रभु यीशु ने संसार में से चुन लिया, तब पवित्र आत्मा बार बार पौलुस से कहता है कि बंधन और क्लेश तेरे लिए तैयार हैं। इसलिए जब हम यीशु मसीह के स्वर्गीय राज्य में प्रवेश करते हैं तो संसार की ओर से हमारे लिए तमाम बंधन और क्लेश तैयार हो जाते हैं। इसमें कोई दो मत की बात नहीं है। हमारे विरोध में तलवार खड़े हो जाते हैं, हमारे विरोध में लाठी और डंडे खड़े हो जाते हैं, हमारे विरोध में बंदूकें खड़ी हो जाती हैं। अतः यीशु ने अपने लोगों से कहा था, यदि कोई तेरी एक गाल पर थप्पड़ मारे तो उसे दूजा भी फेर दे। अर्थात यीशु मसीह के कहने का ये अर्थ था कि कोई हमें सताए या हमें मारे या पीटे या हमें गाली दे तो हम उसे क्षमा कर दें, क्योंकि हमारी लड़ाई लहू और मांस से नहीं है, अर्थात किसी भी मनुष्य से नहीं है, परंतु हमारी लड़ाई दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है, जैसा कि हम इफिसियों छह अध्याय बारह आयत में पढ़ते हैं। क्योंकि हमारा यह मल्ल युद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। तो यहाँ पर ये प्रधान कौन है और ये अधिकारी कौन है और इस संसार के अंधकार के हाकिम कौन है और उस दुष्टता की आत्मिक सेना कौन है जिनसे हम मसीहों की लड़ाई है।
और उनसे लड़ने के लिए हमें कौन-कौन से हथियार चाहिए और उन हथियारों को हमें कैसा इस्तेमाल करना है, यह मैं अपने आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा। प्रभु यीशु मसीह के जिन प्रेरितों ने, उनके चेलों ने स्वर्ग राज्य के लिए, कलीसिया के लिए दुख उठाए, खूब मेहनत किए, परिश्रम किए, अपना लहू भी बहाए, उनके विषय में प्रभु यीशु मसीह ने कहा था कि तुम सिंहासनों पर बैठकर इज़राइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे। तो आज के लिए बस इतना ही। महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करे। आमीन।